दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दें इसके साथ ही वीडियो के अंत में आप से एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बोक्स में बताना है बाड पूर्व की तैयारी जुटी में नितिस सरकार 26 जिलो को किया गया जिहा राज में संभावित बाड को लेकर मुझमंत्री नितिस कमार के आदेश के बाद लोक स्वास्थ अभियंत्रन बिभाग के जिलो के अपने कार पलक अभियंत्यों को विस्तित्र दिसा निर्देश जारी किया है PHED ने 26 जिलो को पत्र भेजा है जिसमें संभावित बाड चेत्रों में पेजल, सोचालाई और स्वाक्षता आदे की वेवस्ता की पूरी तैयारी पहले से कर लेने को कहा है ताकि ऐसी कोई परिसिती आती है तो ततका लोगों को सभी स्वेदाय उपलब्त कराई जा सकी अगली बड़ी कबर बिहार में ये लाइबरेरी पर दसवी कक्षा तक के बच्चों को मिलेगी केचप कोर्स की समगरी चेट के जरिये सिक्चक देंगी सवालों की जवाब जिया बिहार में कोरोना संक्रमन पर नियंतरन के लिए पुरे राज में संपुन लोगडाउन लागू है कोरोना काल में इसकुल के बंद रहने के कारण 5 अप्रेल से ही कक्षा 2 से 10 वी तक के बच्चों को केचप कोर्स की पढ़ाई कराई जानी थी अब सरकारी स्कुल के बच्चे के लिए तयार डिजिटल प्लेटपर्म पर ए लैबरेरी की सुविदा दी जा सकेगी जिस पर केचप कोर्स से जुड़ी अध्यन समगरी उपलप्त कराई जाएगी इसके लिए बिहार सिक्चा परियोजना परिशत के द्वारा वेबसाइट भी तयार किया गया है जिसे यूनिसेप और S-C-E-R-T के सयोग से तयार किया गया है student bepclots.biharg.government.in पर जाकर इसे देख सकेंगे आपके जानकारे के लिए बता दे कि अभी इस पर कंटेंड अपलोड करना बाकी है जल्दी बच्चे इसका लाब ले सकेंगे lockdown में मांजी को बेरोजगार की चिंता CM NITIS से 5000 रुपे बेरोजगारे भत्ता देने की मांग मांजी ने ट्विट करते वे लिखा कि वित्य संकर से जोज रहे हमारे बेरोजगार इवक इवतियों के लिए हम ने चुनावी गोसनपत में वादा किया था कि हमारी सरकार बनीतों ने 5000 रुपे बेरोजगारे भत्ता देया जाएगा मैं माननिया नितिस कुमार जी से अनुरोद करता हूँ कि सुबे की बेरोजगार इवक इवतियों को 5000 रुपे बेरोजगारे भत्ता दे अगली बड़ी के बर बिहार में अपने प्रावेट गाड़ी से भी यात्रा कर सकेंगे लोग लोगडाउन में बना ये नया नियाँ जिया बिहार में कोरोना की रोक्ताम को लेकर सरकार ने 25 मैं तक लोगडाउन का एलान किया है कोरोना संक्रमन की चेन को तोड़ने के लिए नितिस सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है लेकिन इस बर लोगों को थोड़ी सी रहात भी दी गई है और साथ ही थोड़ी सक्ती भी बरती गई है साधे बिया में सामिल होने वाले लोगों की संक्या में कमी और दुकानों को खोलने के समय में परिवर्तन किया गया है इस लोगडाउन में जो लोग अपनी प्रावेट गाड़ी से यात्रा करना चाहते हैं उनकी लिए भी नए नियम बनाए गए हैं बिहार सरकार की नए गाडलाइन के मुताबिक बिहार में बाहर से आने वाले यात्री या बिहार से बाहर जाने वाले यात्री प्रावेट गाड़ियों का उपयोग कर सकते हैं लेकिन इसके लिए उन्हें ट्रेन या हवाजाज के टिकट साथ रखना होगा तबी वे ऐसा कर सक सभी परकार के माल वाहक को भी वैसे नीजी वाहन जिन में हवा जहाज टेन यात्रे यात्रा कर रहे हो और उनके पास टिकट हो उनको भी अनुमती होगी करतेत पर जाने है तो सरकारी सेवक एवं अन्य आवैसक अनुमान सेवाओ की निजी वाहन को भी अनुमती होगी अगली बड़ी कबर डियम और स्पी को राज सरकार का निर्देश इन चीजों के आवागमन पर ना लगे कोई रोक नहीं है नीचे इस्तर तक की अधिकारियों को इस सम्मन में दिशा निर्देर सिख रही जारी करें पसु एवा मते से संसाधन विभाग ने इस सम्मन में सबी जीलों को सुकुरवार को पत्र जारी कर दिया है आपको बदाद की पसु एवा मताई से संसाधन मंत्री मुके सनी ने कहा कि मचली मुर्गी मांस वो अंडे आधी व्यवसाई से जुड़े लोगों को कोई दिक्कत ना हो यहाँ देखती वे जीलों को निर्देश जारी किया गिया है बिहार को विदेशों से मदद मिलने का सिलसिला सुरू अमेरिका से मिले 184 ऑक्सिजन कंस्ट्रेटर जिया कोरोना से लड़ाई को बिहार को अब देश के साथ ही विदेशों से भी मदद मिलने लगी है अमेरिके की कमिनिटी पार्टनर्स इंटरनेशनल संस्टा तदा भारत की टाटा मेमोरियल हॉस्पिडल द्वारा इस्ताबिश संस्टा नव्या के सयोग से 184 ऑक्सिजन कंस्ट्रेटर पतना पहुच गई है बिहार फाउंडेशन के मैदम से मिले इन ऑक्सिजन कंस्ट्रेटर को स्वास्ती बिवाग के हवाले कर दिया गया है बड़ी कबर राज के आयूस डाक्टरों ने वापस लिया होम आइसलेशन में जाने का फैसला सरकार से कीती ये मांगे जिहार राज के समीदा पर बहाल आयूस डाक्टरों ने 15 माई से प्रास्तावित होम आइसलेशन पर जाने का निने को वापस ले लिया है आयूस मेडिकल सर्विसेशन के अध़च डाक्टर जैसंकर परसाद ने सुकरवार को जारी विगादवित में हरताल वापस लेने की जानकारी दी है उन्होंने बताय कि राज आयूस समीती में बिशेश सचीव स्वास्त बिवाग अरविंदर सिंग के साथ आयूस मेडिकल सर्विसेश एससेशन और आरबिके संगटन के साथ आयूस चिकिसकों के सभी मुद्दी पर वारता होई है पसंद दिया है कि 3270 चिकिसकों की बहाले में तक्निकी कटनाई को जल दूर किया जाएगा टेकनिकल आयोग हाई कोट के निर्दे सनुसार 12 वर्स उम्र से छूट के लिए स्वासी विवाग से पुछा था उसका जवाब भी अगले 4-5 दिन में चला जाएगा जिससे आगी क प्रक्रिया जिसे फर्म भरवाना हुआ शुरू कर देगा उन्होंने कहा कि दूसरा मुद्दा 65,000 प्रतिमा मांदे करने पर भी बात हुई है इसको लेकर उन्होंने कहा कि इसे करने के लिए उपर लेवल पर 2-3 बार बात भी हो चुकी है क्योंकि विदानसमा में मामदा उ साथ भरी है पिछले 24 घंटे में संक्रमन की दर 7% से नीचे 6.91 पहस्ति हो गई है जबकि एक दिन पूर्वне राज में संख्रमन की दर 7.93 पहस्ति दी पिछले 24 घंटे में संक्रमन दर 1.92 फहस्ति की कमी आई आपको बदा दे कि पिछले 24 घंटे में बिहार में 7494 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं जिसमें पटना में सरवाधिक 960 नए संक्रमित मिले हैं वहीं एक अच्छी कबरे की पिछली 24 गंटे में राज में 14,131 कोरोना संक्रमित इलाज के बाद स्वस्थ हो गये हैं जबकि 77 की मौत हो गई है अगली बड़ी कबर मास्क नहीं पानने पर 13 दिनों में 45,000 लोगों ने दिफाईन बिहार में हर दिन पकड़े जा रहे हैं 4,000 लोग बिहार पुलिस की रिपोर्ट के नुसार 1 माई से अब तक यानी कूल 13 दिनों में करीब 45,000 से अधिक लोगों को पकड़ा गया है अब तक 20 लाग से अधिक का जुर्माना केवल मास्क नहीं पानने वालों से बीते 13 दिनों में वसुला गया है बिहार से महराष्ट जाने के लिए अब RTPCR जाच रिपोर्ट अनिवार यात्रियों की बड़ी मुस्किले पटना से मुंबई और पुने जाने वाले हवाई वा ट्रेन यात्रियों को अब अपना RTPCR टेस्ट अनिवार रूप से करवाना पड़ेगा इसकी रिपोर्ट निगेटिव रहने परे उनको इंटरे मिलेगी महराष्ट सरकार ने पूरे महराष्ट में परवेश के लिए यहाँ नियम लागो किया है पटना से मुंबई और पुने की सीधी हवाई सिवा है लिहाजा वहाँ जाने वाले यात्रियों को इसका ध्यान रखना पड़ेगा कोरोना काल में बिहार लोटे लाखो परवासि महज़ूर को सरकार देगे आर्थिक साहता ऐसे होगा आपका रजिस्ट्रेशन जीहाँ कोरोना काल के दोरान बिहार लोटे परवासि वो इस्तानिय कामगारों को विशिस अनुदान का लाब दिलानी की प्रक्रिया तेज हो ग में बंदन ऑफलाइन किया गया था लेकिन इस बार यहाँ अफलाइन किया जा रहा है ताकि बाहर से आने वाले हर मज़ूर की स्क्रिनिंग भी हो सके अगली बड़े कबर कॉरोना की दोसरी लहर में सबसे अधिक 20-49 साल के यहाँ संक्रमित विशेशक बोले नौझावानों की लापारवाई पड़ ही है भारिया बिहार में कोरोना महामारी की दूसरी लहर में संक्रमन के सबसे अधिक सिकार 20-49 साल के नोजावन हुए हैं इस आयू वर्ग के कूल 43-4 फिजदी वह अब तक संक्रमन की चपेट में आए हैं एक अप्रिल से अब तक कोरोना संक्रमित पाए जाने वाले व्यक्तियों में इवावो की सिंक्या सबसे अधिक है संक्रमित होने वालों में 25.4 फिजदी 20-29 साल के हैं वहीं दूसरे इस्तान पर संक्रमित होने वाले 30-49 साल के हैं कूल संक्रमितों में इनका पर्तिसत 18 है सबसे कम 4.4 पर्तिसत 0-9 साल के बच्चे संक्रमित हुए है अगली बड़ी कबर PM किसान सम्मान निदी के आटवी किस्ट हुई जारी आपके खाते में पैसा नहीं आया तो यहां करे सिखाया प्रदान मंत्री किसान सम्मान निदी योजना के तहद कल PM मोदी ने योजनाओं के आटवी किस्ट के रूप में 12,000 रूपिय रेजिस्टेशन कराए हुए किसानों के खाते में डाले हैं इस योजना के तहद 9.5 करोड किसान रेजिस्टर है जिनें इनका लाब मिला है प्रदान में आपका पैसा नहीं आया हो तो आप अपने सिकाय दर्ज करा सकते हैं आप किसान हेलप लाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं 011-24-300-606 पर कॉल करके आप अपना सिकाय दर्ज करा सकते हैं जिहां बिहार में नहीं रुगेगा 18-45 वालों का व्यक्सिनेशन 6 लाख वैक्सिन और पहुचे सरकार टिका लगाने में तेजी लाएगी जिहां बिहार में कोरोना वैक्सिन के सिर्फ साड़े तीन लाग डोज के सारे सुरू हुए 18 से 45 के उम्रवालों के वैक्सिनेशन का काम रुकने की आसंका फिलाल खतम हो गई है राज सरकार को 6 लाग से जादा वैक्सिन के और डोज मिल गए हैं सरकार कर रहे कि अब वैक्सिनेशन के रप्तारों तेज की जाएगी लेकिन फिर भी बिहार को जितने वैक्सिन डोज की ज़रूत है उसके मुताबिक आपूरती सुन्न के बराबर ही माना जा सकता है दरसल बिहार में पिछले 9 माई से 18-45 तक के उम्रवालों का वैक्सिनेशन सुरुक किया गया था सरकार ने जानकारी दी थी कि कोवी सिल्ड वैक्सिन के साड़े 3 लाख डोज उसे मिले हैं उसके सहारे वैक्सिनेशन सुरुक की जा रही है हाला कि बिहार में वैक्सिन लेने वालों की तादाद को देखते वे आपूर्ती बेहत कम है, सुबे में 18-45 उम्र वालों की तादाद लगबग 5.5 कड़ोर बताए जाती है, उस हिसाब से बिहार को लगबग 5.5 कड़ोर वैक्सिन की जरुरत है और अनकी बड़ी खबर नाइट कर्पो का नियम तोड़ने वालों पर नहीं बरसेंगे पुलिस के डंडे, डिजीपी ने दिया निर्देश, या लोगडाउन के दोरान बिहार पुलिस यदि आपको रात में पकड़ती है तो आब वहा किसी भी तरह से परतारित नहीं कर करने की सक्थ हिदायत दी है, रात में अब पुलिस के चोकसी को और भी पुकता किया जाएगा, सहर के सभी प्रमुक चोक चराहों पर रात की पाले में भी पुलिस बल की तैनाती की जाएगी, डिजीपी एसके सिंगल ने इसकी जानकारी दी है, इसके साथ आब बेवज़ा बाहर गोमने पर 2000 रुपे तक का जुर्माना वसुल किया जाएगा, आज के लिए आपका स्वाल बताए कि हमारे देश में वर्तमान में ग्रिया मंत्री कौन है, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं